तो चहन्त रैंट्स आज हम जानेंगे यूज ओफ प्रिपोजिशन आज के चैप्टर में में आपका टॉपिक है यूज ओफ प्रिपोजिशन और एक यूज ओफ प्रिपोजिशन हम सेंटेंज तो बहुत वहां इंप्रेशन अच्छा नहीं जाएगा गरत इंप्रेशन जाएगा कि आप जो सेंटेंस बोल रहे हैं वो गलत है या जो लिख रहे हैं वो गलत है तो उस गलती से बचने के लिए हमें रूल जानना पड़ेगा और हमें जाना चाहिए कि सही प्रिपोजिशन क्या है घांस इसको सीख़ीए सुनिये और समझिये और सब्से पहले इन जो प्रपीक्षिशन है कि इन का क्या रोल है यह एक उनस के बारे में उसके बारे में यह कामिस है और भी इनके के अंदर या मैं, इनका अर्फोतम में, यह समय का इंडिकेशन है, टाइम, ठीक है, यह जो है टाइम या समय के बारे में बताता है, टाइम, समय, अब जैसे कुछ पीरिड आफ टाइम होता है, वहाँ पर जब यूज करेंगे इनका, तो वहाँ सही यूज होगा, जैसे मैंने सेंटर्स से का, he will, he will come in two hours, he will come in two hours, मतलब वह दो घंटे में आ जाएगा, यह समय इंडिकेट कर रहा है, टाइम इंडिकेट कर रहा है, कि वह दो घंटे के समय में आ जाएगा, यहाँ पर समय का इंडिकेशन है, समय का जो है समय के बारे में दिया गया, तो यहाँ इनका यूज किया गया, समय के लिए पर टाइम, ठीक है, और सेंटर्स दिखते हैं, इसके अलावा भी, I can do this work in two days, यहाँ पर भी, दो जिन का समय है, समय के लिए इनका यूज हुआ है, I can do this work in two days, मैं दो जिन में अब यह काम करता हूँ, और कहां यूज होता है, यह period of time है, limit वहाँ पर यूज होगा, आप add का use कहा होता है, वो भी समय के लिए होता है, add का use होता है, fix time के लिए, ठीक है, और fix time के लिए वो भी होता है, जैसे, देखिए, एक तो इसके लिए होगा, जो fix time है, इसके लिए होगा, समय, लेकिन यह कैसा होगा, fix होगा, ठीक है, औरा रहता है, औरत वबताने में के लिए यह ने चुझ के लाहत इट जो स्वचात कि ए select, एंग के अए ले दिए Image है, ठीक है, आइङ झा एंग रेल गाड़ी सुबह 8 बजे आई दा ट्रेन अराइब्ड अट 8 एम तो यहाँ एट का प्रेव हुआ है यह समय के लिए लिए टाइम के लिए हुआ है ठीक है ना और एट का यूज कहा होता है प्लेस थान के लिए ठीक है प्लेस या स्थान के लिए भी at का यूज होता है यहां कैसे होगा जैसे जो small places है टोटी जगे हैं टोटे स्थान है वहाँ पर यूज होता है जैसे he lives at village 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 court की he lives at village court की तो छोटा जैस्थान है इसके लिए court की छोटा इस्थान है list at court की या at village court की वहाँ पर at का यूज होगा place इस्थान के लिए और कहां यूज हो सकता है प्रवितम वेवाद्ट , प्रवितम प्रवित हैं। gate of college gate of the college gate of the college the college he stood at the gate of the college so here at आया ये भी स्थान का इंडिकेशन कर रहा है प्लेस के वाले में वाता रहा है ये स्मॉल प्लेस है इसलिए यहां पर एट का यूज हुआ है यहां विलेज वहाँ gate तो छोटे-छोटे स्थान है वहाँ एट का यूज होता है प्लेशन का और यहां पर जो स्थान समय वाला यह जो आप दो बात कर रहें है यह जो स्थान वाला समय है तो यहां के लिए प्लेस जो है वहाँ एड का यूज होता है तो दो जगे एड का यूज होता है एक तो होता है टाइम जो होता है फिक्स टाइम होता है वहाँ पर होता है या प्ले नाइट का जो टाइम होता है वहाँ पर भी यूज होता है, जैसे He came to my house At night, यहाँ आएगा At night He came to my house At night In night नहीं आएगा, At night At night क्या है? वो At night जब रात स्टार्ट होड़ी है, फिक्स ताइम है ठीक है? At night So night के लिए At का यूज हुआ है He came to my house At night In night नहीं होगा, In night अगर लिखेंगे तो गलत हो जाएगा Stay At night होगा अब हम आगे सीखते हैं, इनका प्रयोग और कहां कहां होता है तो इनका प्रयोग जो है, स्थान के लिए भी होता है, टाइम के लिए होता है यहां आप लिख सकते हो, प्लेस, टी, कंट्री, ठीक है, तो उसने सिटी या कंट्री आता है, या कुछ और भी आ सकता है, कोई बिल्डिंग है, उसमें भी आ सकता है, बिल्डिंग, आदे-आदे, इस टाइब से, तो इनका जो यूज है प्लेस के लिए आता है, वो बड़े सिटीज के लिए भी आता है, जहां बड़े सिटीज का जिक्र होगा, जैसे यहां लिखा है, वह है लखनव में रहता है, वह है लखनों में रहता है, तो यहां आजाएगा he lives in लखनों, यहां क्या आएगा, in लखनों, at लखनों नहीं आएगा, यहां आएगा he lives in लखनों, in लखनों, ठीक, he lives in लखनों, और sentence, देखे, I, was in America last year, अब यहां इन आगया क्यों, अमेर्का क्या है, अमेर्का एक देश है, कंट्री है, तो कंट्री के संदर्म में भी वहां इन का यूज होगा, वहां इन आएगा, प्रिपोजिशन इन आएगा, at नहीं आएगा, बड़े शहर हो, या देश हो कोई, या कोई स्थान हो, बिल्दिंग हो, वहां पर भी इनका प्रियोग आज आएगा, ठीक है, तो मेटिंग वस खेलन इंड टाउन होगा, बिल्दिंग वगणा है, ये बिल्दिंग उप्रियोग है, मेल्टिं का नाम है चाहां दूसंपनesting अधिक आब हाल में उगी तो यह इनका जो यूज है यह प्लेस या स्थान के लिडि़ी आता है इसथां मुशें प्थांपन क्रेंद वडिक नाउदकर के अन तो सिंग कवा दुन है नeteада इस चै validate है अब आएगा into. लेकिन ये in का प्रियोग जब होता है. जब वो कोई चीज स्टैटिक होती है. ठाई होती है. वहाँ in आएगा. उसको कोई मुवमेंट नहीं होता है. गती नहीं होती है. लेकिन मुवमेंट अगर होआ तो in to आएगा. तीक है? अब यहां इंटू कैसे आएगा देखिए दा कैट रेंटू दा रूम दा कैट रेंटू दा रूम अब यहां रॉनिंग कर रही है कैट जा दिये मुंदल मुमेंट हो रहा है गती हो रही है इसलिए यहां इंटू का पर हो रहा है और एक्जाम्पल दिख लेते हैं दो बॉइ जंप्ड इंटू दा रिवा जंप्ड इंटू यहां इंटू आएगा फिर क्योंकि यहां गती हो रही है इंटू यहां इंटू आएगा इन्टू दा रिवार इन्टू बोई जंप्ड इन्टू दा रिवार इन्टू में गथी हो रही है यहां मूमेंट हो रहा है इस दिए इन्टू का प्रयोग हुआ है ठीक है अब और भी एक दो एक्जामपल हैं और देख लिएते हैं इन्टू दा मीटिंग हॉल यहां पे भी मूमेंट हो रहा है हम मीटिंग हॉल में गए यहां मीटिंग हो रही थी वहां हम गए को इन्टू समझ में आगया आपके अब आगे देखते हैं इनका यूज पहां होता है समय के लिए टाइम के लिए इनका यूज होता है टिक्स टाइम के लिए होता है ठीक है और एक-दो एक्जामपल और अट्ड्स समझ दे़िए जैसे आइविल यहां भी समय है यह समय के लिए उज़ हुआ है समय या टाइम के लिए उज़ हो रहा है इनका एक्जाम्पल है I can finish this work इन यहां इन आ गया in three days I can finish this work in three days मैं इस कारी को तीन दिन में कर लूँगा तो यहां समय आ गया समय की सुच में दे रहा है कि तीन दिन के अंदर कर लूँगा He will come in two hours वो दो वन्टे में आ जाएगा इस टाइप के एक्जाम्पल से हैं फिर है विदिन विदिन का मतलब होता है उस समय के अंदर अंदर उसमें सीमा बदी होती है fix time होता है उस limit के अंदर ही आना है ठीक है उस limit से एक minute भी वहार नहीं होना है वहां within का यूझ होना है ठीक है देखिए और example For example, the work should be completed, यहां आएगा विदिन, विदिन, विदिन अवीक the work should be completed, विदिन मतलब एक हफते के अंदर अंदर ही वो कार्यक पुरा हो जाना चाहिए, विदिन का मतलब है उस जो समय है टाइम है, उससे एक मिनट भी उपर दहने जाना कि उससे पहले ही हो सकता है लिकिन उसके बात नहीं हो हो आना चीए और देखिये घ् एड और रेन रिटन पस्टोरी विद रेने विद्न। विदे रिरिंस प्रीरे लिज्यचिती रिटन है। थीुचने से टीन दिनके अंदर अंदर नियदो टी। इसंए कहनिं 10 दिनके अंदर अंदर टी। ठीक है है। da train अरव्य विदिं तीम थी। the train, the train, the train, the station, वेदान, मतलब उस समय सिखा के अंदर अंदर, Within Time, THE train reached the station within time, उस समय सिखा के अंदर-अंदर train पहुँच गी, यह तो हो गया आपका in और within का, की in का use कहां होता और within का use कहां होता है, उसके बाद on लेते हैं, on का यूज होता है, जहां पर चीज़े स्थिर होती है, static होता है, स्थिरता होती है, वहाँ on का यूज होता है, ठीकर है? अब on का यूज कैसे होगा? यूज का यूज जके स्थिर त्या, जपक्ट उपता है, यूज कैसे था, जो आ हूँ है, बाद का यूज कैसी होता है? मेंज के उपर on the table, यहां static है, रुका हुआ है, स्थिर है, ठीक है, यहां we put the book on my table. यहां हो गया, put the book on my table. मेरी table पर book रख दो, विटाव रख दो, ठीक है. I was turning on the road. मैं सड़क पर खड़ा था, I was standing on the road, मैं सड़क पर खड़ा था. यहां भी on का यूज हुआ है, on का यूज हुआ है, के उपर, या पर, ऐसे मतलब सड़क पर खड़ा था, इसी स्थान पर वहां on, ठीक है, on the road. upon का होता है? upon मैं में जहां moment होता है, जती होती है. ठीक है? यह कैसे होगा? upon का मतलब भी, उपर से. ठीक है? यहां होगा, उपर से गुजरना. कि उपर से कोई निकड़ के जाता है गुजर के जाता है वहां और यहां और का मतना होता है पर ठीक है उपर यह पर अब देखिए इसका एक्जामपल है दा मंकी जामपल अपाउन अच्छेर अपाउन आगया है यहां पर दा मंकी जंपड अपाउन दशेर चेर के उपर से कुदा बंदर चेर के उपर से कुदा पुर्सी के उपर से कुदा ठीक है दा बर्ड फ्ल्यू अपाउन दा बर्ड फ्ल्यू अपाउन दा रूफ रूफ मान अच्छा बर्ड है च्छत के उपर से उड़ी यहां पे भी मुमेंट हुआ फ्ल्यू मतलब उड़ी दा बर्ड फ्ल्यू अपाउन दा रूफ इसके अलावा और भी प्रिपोजिशन है वो भी सीखते हैं यह आपने सीखे इन एट इन और इन तू और इन और विजिन अन और अपाउन यह जो वर्ड हैं बहुत इपोर्टेंट वर्ड से हैं और सही प्रिपोजिशन का यूज इसमें हुआ है तो आप सीखे होंगे कि राइट प्रिपोजिशन का यूज है राइट यूज कैसे होगा प्रिपोजिशन का वो है इसके अलावा अभी और हमने आपको सिखाता हूँ आप गैड़ी लिए एक सीक्टेंगे मेरे साथ आइए शीक्ते है करे आप करे आप करे आप करे आप करे सवर